ओम शांति। ये यज्ञ कोटि कोटि वंदन और नमन उन भाग्यशाली अमूल्य रत्नों को, आदि रत्नों को करता है। जब भगवान इस धरा पर गुप्त रूप में आए, इस ईश्वर विश्वविद्यालय की प्रजापिता ब्रह्मा के द्वारा स्थापना की और ये रतन उस गुप्त रूप में आए हुए परमात्मा को पहचान कर ब्रह्मा बाबा के साथ साथ समर्पित हुए, जिन्होंने इस नज्ञ की नाव को, किश्ती को आज यहाँ तक अनेक तूफानों के बीच में से निकालते हुए निर्भयता से, अपने त्याग से, तपस्या से, सेवा से यहाँ तक खींच करके लाया और हम सबको ईश्वरीय अलौकिक जन्म देने के निमित्त बने। आज वो पूर्वज के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, विश्व को सकाश दे रहे हैं और ख़ास जो ब्राह्मण बच्चे हैं उनको भी अपनी पालना दे रहे हैं। जैसे ही जुलाई मास आता है, अपनी इस यज्ञ की मम्मा के बाद जो मुख्य प्रशासिका बनी, बाबा ने दीदी और दादी को निमित्त बनाया, तो हमारी बड़ी दीदी 28 जुलाई 1983 को उन्होंने अपना ये भौतिक देह को त्याग करके अव्यक्त स्थिति को प्राप्त किया और एडवांस पार्टी में नई सेवाओं के लिए अपने आप को तैयार करके हम सबसे विदा लेकर के चली गई। मेरा ये परम सौभाग्य रहा कि मैं बाल्यकाल से ही इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय से जुड़ी और दादियों के संग में रह कर के बहुत कुछ सीखा। अभी हमें ज्ञान में चलते हुए मुश्किल से हमारी लौकिक मदर, नानी और मेरी बहन और मैं बहुत छोटी थी, कुल डेढ़ वर्ष की मेरी आयु थी। मेरी मदर अपने साथ मुझे लेकर के सेंटर पर जाती थी और वो सेंटर पर लाने की प्रेरणा देने के भी निमित्त हमारी मातेश्वरी जगदम्बा सरस्वती बनी, जिनका जून मास में हमने अव्यक्त आरोहण दिवस मनाया।
बाबा एक बार दिल्ली में मेजर की कोठी में आए थे और हमारी मदर को चलते अभी थोड़ा ही समय हुआ तो पता चला कि बाबा दिल्ली में आए हैं और मिलने की तड़प कि भगवान इस धरा पर आया है, उनसे मैं ज़रूर मिलूँगी। मैं दो ढाई साल की होंगी जब मेरी मदर बाबा की मुरली सुनने के लिए मेजर की कोठी में पहुँचे। बाबा की मुरली पूरी हो चुकी थी, लेकिन एक भावना हमारी लौकिक माँ के मन में थी कि मेरी बच्ची के ऊपर भगवान की दृष्टि पड़ जाए। उन्होंने किसी को कुछ कहा नहीं। मेरी उंगली पकड़कर जैसे ही वो मुझे बाहर ले जाने लगी, इतने में हमारी ममता की मूरत दिव्य और अलौकिकता से भरपूर बाबा के प्यार में सदा खोई रहने वाली एक व्रता, जिन्हें हम दीदी जी कहते हैं, मनमोहिनी दीदी, उनकी नज़र मेरे ऊपर पड़ी और वो मुझे बाबा के पास बहुत प्यार से लेकर के गई। बाबा एक छोटे टेंट के कैबिन में ही बैठे हुए थे और उन्होंने मेरे को दिखा करके बाबा को कहा, बाबा देखो आज कितनी छोटी सी कन्या आपकी मुरली सुनने आई है। बस बाबा ने मुझे गोद में उठा लिया, उछाला और मेरी लौकिक मदर को कहा, ये यहाँ की ही आत्मा है, इसी कुल की आत्मा है और यहाँ ही वापस आ गई है। बच्ची ये दोनों कुल का नाम बाला करेगी, तुम इनकी पालना बहुत प्यार से करना, इससे भगवान की अमानत समझकर इन्हें पालना देना। उस समय तो हमारी लौकिक मदर को रहस्य समझ में नहीं आया। बाद में जैसे जैसे समय बीतता गया तो हम दोनों बहनें बहुत बीमार रहती थी, लेकिन हमारी लौकिक मदर ने इसी भावना से हमारी इतनी सेवा की कि ये भगवान ने मुझे अमानत दी है। इस प्रकार से मुझे बाबा की गोद दिलाने वाली हमारी आदरणीय बड़ी दीदी मनमोहिनी जी थी। फिर तो हम थोड़े बड़े हुए, बाबा के अव्यक्त होने पर ही मधुबन जाना हुआ तो बड़ी दीदी की परख शक्ति बहुत तेज़ थी। अब मेरी आयु नौ ही वर्ष थी, नौ दस वर्ष होगी जब बाबा मिलन के पश्चात अव्यक्त बाबा गुरुवार को आए हुए थे। ये बहुत बड़ा सौभाग्य रहा कि बाबा के हाथों से अमृत पिया। फिर तो बड़ी दीदी से मिलना हुआ और बड़ी दीदी ने मुझे कहा, तुम तो घूमने आई हो ना या ज्ञान योग करने आई हो। तो मैं छोटी थी, अपनी उसी आवाज़ में मैंने बोला, नहीं नहीं दीदी, मैं तो मुरली सुना करूँगी, रोज़ मैं ज्ञान योग करूँगी। तो दीदी बड़ी खुश हो गई।
फिर एक दिन दीदी ने जब सौगात दीदी ही उन दिनों में हमको देते थे, तो और भी कन्याएं थी हमारे सेंटर से गई हुई थी, तो दूसरी कन्या और मुझे दीदी ने एक को कलर ड्रेस दिखाई और एक वाइट ड्रेस। तो मुझसे पूछते तुम शहजादी बनोगी या ब्रह्मा कुमारी बनोगी? अब शहजादी नाम तो बड़ा अच्छा है, लेकिन थोड़ा थोड़ा क्योंकि कानों में थोड़ा ज्ञान तो सुना ही हुआ था, तो मैंने कहा मैं ब्रह्मा कुमारी बनूंगी। तो दीदी कहती पक्का? तो दीदी ने मुझे वाइट ड्रेस दी और उस दूसरी कन्या को कलर ड्रेस दी। और कुछ समय के पश्चात वो कन्या बाबा के यज्ञ से चली भी गई। तो दीदी ने पहला ही लेबल मेरे ऊपर लगा दिया कि तुम्हें ब्रह्मा कुमारी बनना है। उसके पश्चात तो मधुबन जाते थे हर साल, दीदी से मिलते थे और दीदी यज्ञ सेवा के लिए भी हमें बहुत प्रेरणाएं देते थे। तो अनाज सफाई के लिए बोला जो भी बच्चे हैं कन्याएं हैं अनाज सफाई में आएंगे। तो मैं सचमुच थोड़ा बच्चे अलबेले होते हैं तो मैं थोड़ा भूल गई थी, तो मैं अनाज सफाई में थोड़ा लेट पहुंची और अचानक दीदी टोली लेकर के आए। तो दीदी ने कहा अच्छा तुमने भी सेवा की? तो मेरे बोलने से पहले ही दीदी ने टोली दी। तो मैंने बोला नहीं नहीं दीदी मैं तो अभी अभी आई हूँ। तो दीदी ने मुझे डबल टोली दी। मुझे याद है अखरोट थे, दीदी ने मुझे दो दिए और दीदी ने कहा तुमने सच बोला इसलिए डबल टोली है। और बाबा के यज्ञ की हम जितनी सेवा करते हैं उतनी हमें आशीर्वाद मिलती है। तो ये संस्कार भी हमारी आदरणीय बड़े दीदी जी ने डाला। दीदी दिल्ली पांडव भवन में अक्सर आया करते थे, दिल्ली वाले उनसे मिलने आते थे, दीदी भी क्लासेस कराने जाते थे। तो हम भी मम्मी के साथ में क्लास करने मुरली सुनने जाते थे, दीदी से ज़रूर मिलते थे। तो एक बार दीदी वहीं पर थे, मैं दो चार दिन क्लास में नहीं गई। तो मैं जब दीदी को गुड मॉर्निंग करने के लिए गई तो बड़ी दीदी ने बड़े प्यार से मेरे से पूछा तुम क्लास में क्यों नहीं आई दो चार दिन? तो मैंने बोला दीदी मैंने मुरली घर में पढ़ ली थी, मम्मी ने पॉइंट सुना भी दी थी और मुरली तो मैंने घर में पढ़ ही ली थी। लेकिन दीदी ने जैसे मेरे कान खींचे और कहा मुट्ठी अगर घर में ही मुरली पढ़नी है तो भगवान ने इतने केंद्र क्यों खोले हैं, पढ़ाई सदा स्कूल में होती है। ये दीदी ने मेरा संस्कार इतना पक्का कर दिया। मैं कितनी बार बीमार हुई, बुखार में भी रही, लेकिन मुझे दीदी के महावाक्य याद आते थे कि पढ़ाई पढ़ने के लिए स्कूल में जाना होता है। और मैं अपनी मदर के साथ ज़रूर मुरली सुनने के लिए क्लास में जाती थी।
एक बार फिर मेरे से दीदी पूछते हैं, मिठरी मधु तुम नेमीनाथ हो या प्रेमीनाथ हो? तो मैं समझ गई। <laughs> मैंने दीदी को कहा, दीदी दोनों। कहती है कैसे? मैंने कहा दीदी नियम से आती हूँ तो नेमीनाथ हूँ, बाबा का प्यार खींच के लाता है तो प्रेमीनाथ भी हूँ। तो फिर दीदी ने मुझे बहुत प्यार किया और कहा कि प्यार में सब कुछ स्वीकार करना होता है, प्यार में त्याग भी कोई बड़ी बात नहीं लगती। आप हिम्मत का एक कदम बढ़ाओगी तो बाबा आपको ज़रूर मदद करेगा। फिर एक बार हरिद्वार में कुंभ का मेला लगा था, तो मेरे से दीदी ने पूछा, मधु तुम जाओगी मेले में सेवा करने के लिए? तो हमारी ऑलराउंडर दादी जी, जो गुलजार दादी की लौकिक मदर थी, उन्होंने कहा दीदी ये बीमार रहती है, बहुत नाजुक है, मेले में तो ज़मीन पर सोना पड़ेगा और ये तो सो नहीं पाएगी। और दीदी बहुत प्यार से मेरे को देखने लगी, कहने लगे ज़मीन पर नहीं सोओगी तुम, पटरानी नहीं बनोगी। तो मैंने सहज स्वीकार कर लिया और सचमुच वो दीदी का वरदान ही था जो हम छोटी कन्याओं को ये जितने भी महामंडलेश्वरों के आश्रम हैं वहाँ पर जाने का सौभाग्य मिला, उनको परिचय दिया, मेले के बारे में, अपने स्टॉल के बारे में बताया। इन सब के पीछे हाथ विशेष बड़ी दीदी का ही रहा। एक बार मैं कोर्स करा रही थी, पांडव भवन में थी, तो उस कोर्स करा के मैंने उस व्यक्ति को भेज दिया। तो दीदी ने कहा कि मुट्ठी कितने दिन का कोर्स कराया? मैंने कहा दीदी अभी दो तीन दिन ही हुए हैं। तो कहा आपने बड़ों से मिलाया, ये नहीं कहा कि मेरे से क्यों नहीं मिलाया। तो मैंने कहा दीदी अभी तो उनको परिचय नहीं था आपके बारे में, इसलिए मैंने नहीं मिलाया। तो दीदी ने कहा नहीं, याद रखो कोई भी अगर जिज्ञासु आता है, हम बड़ों से मिलाते हैं तो बड़ों के एक भी अनुभव की पॉइंट वो सुन करके उसको किसी भी प्रकार से तीर लग सकता है। तो इस संस्कार को भी मैंने पक्का किया। जब और बड़े हो गए तो हमारी लौकिक मदर को हमारे लिए ख्याल आया कि इनके नाम का कनादाना बाबा के यज्ञ में सफल करूं। तो बड़ी दीदी के पास पहुँचे मधुबन में, अपनी भावना व्यक्त की और बड़ी दीदी ने जैसे सगाई की एक रस्म होती है वैसे रस्म अदायगी की, मुझे रिंग पहनाई और मुझे गर्व है ये रिंग आज भी मेरे हाथों में दीदी की पहनाई हुई है। और दीदी ने कहा शाम को बाबा आएंगे ना तो तुम बाबा को बताना कि मेरी सगाई हुई है। शाम को सचमुच अव्यक्त बाबा को तो आना ही होता था, बाबा तो हफ्ते में दो तीन दिन आते थे। तो बाबा ने पूछा मैंने बाबा को कहा, बाबा मेरी सगाई हो गई आज। तो बाबा ने कहा, आपकी सगाई आज हुई है क्या? मैं चुप हो गई। तो बाबा ने कहा, आपकी तो बचपन में ही हो गई थी। जैसे राजस्थान साइड में छोटे बच्चे पैदा होते ही हैं तो उनकी इंगेजमेंट कर देते हैं, तो आपका तो भाग्य है जो आप बाबा की बचपन से ही बन गई। फिर मैंने बाबा को कहा, हाँ बाबा आज पक्का ठप्पा लग गया है। फिर उसी दिन की बात है, मैं अपने नशे में रिंग पहन कर, और दीदी ने मुझे यज्ञ की ड्रेस दी और मेरे से ये भी पूछा, तुम्हारा कनेक्शन यज्ञ से रखें? मैं रहती तो घर में थी, अल्प बुद्धि थी, मुझे पता नहीं था यज्ञ से कनेक्शन का क्या नाम, क्या भाव होता है। तो मैंने दीदी को बोला, नहीं दीदी मैं घर में रहती हूँ ना तो अभी घर का ही पहनूंगी। तो दीदी चुप हो गई। मैं निकल कर आ रही थी तो मैंने नहीं देखा साथ में कौन बैठा हुआ है। जानकी दादी जी ये सारा हमारा सीन इतनी शांति से साक्षी दृष्टा होकर देख रहे थे और मैं अपनी खुशी में दीदी के कमरे से बाहर निकल रही थी, मैंने देखा तक भी नहीं। फिर दीदी ने मुझे आवाज़ लगा के कहा, ए रूखी सूखी मधु। तो मैंने कहा पता नहीं क्या हो गया। तो दीदी ने कहा, तुमने इनको ओम शांति की जानकी दादी की तरफ देख के, जानती हो इनको? तो मैंने नाम में सिर अड़ाया। तो दादी ने कहा, ये जानकी दादी है, बाबा इनको जनक राज कहते हैं और ओम शांति करो। फिर मैंने ओम शांति की तो जानकी दादी जी की भी इतनी शक्तिशाली मुझे दृष्टि मिली। उसके बाद से ये संस्कार मैंने पक्का कर लिया कि चाहे मैं किसी को जानती हूँ चाहे नहीं जानती, है तो हमारा ईश्वरीय परिवार ही। सतयुग से लेकर हमने उन आत्माओं के साथ पाठ बजाया है, तो मैं सामने से ओम शांति कर देती हूँ, सामने वाला भी खुश हो जाता है। तो अव्यक्त बाबा से तो हम मिलते ही थे। तो एक बार जैसे पिता कैसे बच्चे के लिए फ़र्ज अदाई करता है, कन्या बड़ी होती है, माता पिता को चिंता होती है इसकी शादी करनी है, दूसरे घर में इसने जाना है। तो मेरा ये काम भी, जो पतियों का पति, जिसको मैं तो पिता के रूप में मैंने ज़्यादा याद किया, लेकिन कहीं संकल्प मात्र भी ऐसा ना आए, वो काम भी मेरा अव्यक्त बाप दादा ने किया। बाबा ने मुझे एक सेंटर पर भेजा और कहा उसको अपना घर समझना और घर को सेवा केंद्र समझना, कभी-कभी वहाँ पर जाना।
आप यहीं पर रह के बाबा के यज्ञ की सेवा करना। मैंने स्वीकार किया और मैं एक साल तक वहाँ पर रही भी। मुझे बहुत नशा था कि मुझे बाबा ने भेजा है, लेकिन लौकिक में कुछ ऐसे कारण बने, मेरी मदर भी बीमार हो गई, मेरी सिस्टर भी बीमार रहती थी, तो मुझे वापस घर आना पड़ा। फिर बाबा से मिलने के जब दिन आया तो मेरा मन उस दिन बहुत खा रहा था कि बाबा कहीं मुझसे ये ना पूछ ले, तुझे सेंटर पर भेजा था, तुम घर क्यों गई। तो बहुत डर था। आप यकीन मानिए मुझे उस दिन बुखार भी हो गया और शाम को दवाई लेकर के बुखार उतरा। बाबा से मिलने का फिक्स होता था कि इस इस ग्रुप को आज बाबा से मिलना है। खैर मैं बाबा से मिली तो बाबा ने मुझे कहा तीव्र पुरुषार्थी हो। तो मैंने तुरंत बाबा को कह दिया, बाबा तीव्र पुरुषार्थ में शरीर बहुत विघ्न डालता है। तो बाबा ने कहा ये तो जानते हो ना पुरानी गाड़ी है, तो पुरानी गाड़ी को तो धक्के से चलाया जाता है, आप भी इसको धक्का दे करके चलाना, आप हिम्मत का केवल एक कदम उठाना, तो बाबा आपकी मदद के लिए बंधा हुआ है, ये गाड़ी तो अंत तक खिटखिट करेगी। मैं इसका भाव समझ नहीं पाई। नेक्स्ट डे हम दीदी से मिले तो दीदी ने कहा बाबा ने आपको क्या वरदान दिया। मैंने बड़ी खुशी से कहा दीदी मेरे को बाबा ने सेंटर पर भेजा था ना, पर मैं सेंटर पर तो फिर मैं घर चली गई, मेरी दिल बहुत खा रही थी, पर बाबा ने तो दीदी शुक्र वो पूछा ही नहीं। दीदी ने फिर प्यार से मेरे सिर पर हाथ फेर के कहा मुठरी तुमने बाबा का रहस्य नहीं जाना। मैंने कहा दीदी क्या? तो दीदी ने कहा भगवान अगर एक बार किसी को आज्ञा करे और वो आज्ञा का पालन ना करे तो उसका कितना बोझ चढ़ता है। तो बाबा दोबारा कह कर के आपको बोझ का अधिकारी बनाना नहीं चाहता। मेरी आंखें खुल गई कि मैं कैसे उसको उस रूप में ले रही थी और इसके पीछे कितना गहरा रहस्य है। तो दीदी सदा एक प्रेरणा हमेशा मुझे देती थी कि कभी भी संग दोष में नहीं आना, सहेलियाँ भले हों लेकिन सखी सखी रूप में अपना साथ निभाना, बस हमेशा एक पाठ पक्का करना, मेरा तो एक दूसरा ना कोई, किसी के प्रभाव में नहीं आना। तो ये दीदी ने पाठ पक्का कराया। आज भी मैं समझती हूँ दीदी के इस वरदान ने और बाबा ने मेरी बुद्धि को बहुत सालिम रखा हुआ है, एक व्रता बना करके रखा हुआ है। फिर तो मधुबन में जाना हुआ।
दीदी से मिलते ही रहते थे। लास्ट का अनुभव मैं सुनाना चाहूँगी। मई मास में मैं बच्चों का ग्रुप लेकर के गई, दीदी दीदी को बच्चों से भी मिलाया, बच्चों का कैंप लगता था, बाबा भी बच्चों से मिले थे। तो लास्ट में जाने के समय छुट्टी लेनी थी, उससे पहले एक दिन दीदी शाम को योग करा रहे थे और दीदी इतनी मस्त दीवानी थे, उनकी दृष्टि से ही ना किसी का योग लग रहा हो, योग लग जाता था। पढ़ाई में जिसका इंटरेस्ट ना हो, दीदी को जब डायरी लाते और स्टूडेंट की तरह इतने ध्यान से मुरली सुनते हुए देखता था, तो उसका भी बाबा के प्रति, पढ़ाई के प्रति इंटरेस्ट जागृत हो जाता था। दीदी इतना योग में ऐसे लवलीन होके बैठते थे जैसे कोई स्थूल में किसी चीज़ का टेस्ट कोई ले रहा हो। तो ऐसे दीदी शाम को योग करा रहे थे, तो मेरे को दीदी दिखाई नहीं दिए। मुझे लगा कि शेर पर दुर्गा बैठी हुई है। बार बार मैं आंखें खोल के देखूं तो दीदी का रूप ना दिखे मुझे, मुझे दुर्गा ही दिखाई दे। मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने कहा आज तो बाबा ने मुझे साक्षात्कार कराया। फिर नेक्स्ट डे हमको निकलना था, तो जाने से पहले दीदी से छुट्टी लेने के लिए गई और मैंने दीदी को कहा, दीदी कल जो आपने योग कराया ना, इतना शक्तिशाली था, और दीदी आप तो दिखाई नहीं दे रहे थे, आपकी जगह पर तो दुर्गा दिखाई दे रही थी शेर पर बैठी हुई। तो दीदी बड़े प्यार से मेरे को गले लगा के सिर पर हाथ फेर के कहती है, मुट्ठी मैं तो शेर पर बैठी थी, पर तुम कहाँ थी, तुम तो बाबा के दिल में बैठी थी। बस ये दीदी का लास्ट घड़ी का मेरे लिए एक वरदान बन गया। दीदी ने मुझे भगवान के दिल में स्थान मेरा पक्का करके गई। ये दीदी के शब्द मुझे कभी भी नहीं भूलते हैं। और दीदी सदा जब भी क्लास कराते थे कहते थे, सारे ज्ञान का सार दो शब्दों में है, जाना है और आना है। जाना कहाँ है? घर जाना है और नई राजधानी में आना है। शायद दीदी को अपनी संपूर्ण स्थिति खींच रही थी और दीदी लास्ट में भी यही कहती थी, बस यही स्लोगन पक्का करो, अब घर जाना है, अब घर जाना है। तो मई मास में मेरी दीदी से लास्ट मुलाकात थी और जुलाई में अचानक ये खबर मिली कि दीदी छुट्टी लेकर के एडवांस पार्टी की सेवा में चले गए।
आज भी मुझे दीदी का वो ममता का, वो प्यार का, वो सिंप्लिसिटी का, वो रॉयल्टी का, वो अनुशासन प्रियता का वो चेहरा जब याद आता है तो आंखें नम हो जाती हैं और ऐसी आत्मा के लिए दिल से प्यार निकलता है। कोटि कोटि नमन वंदन, मेरी सच्ची श्रद्धांजलि मेरी आदरणीय मीठी दीदी के प्रति। ओम शांति।